लेटिस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सबस्क्राइब करें एड्यूकेशन सपोर्ट चैनल को और प्रेस करें इस बेल आइकन को हेलो फ्रेंड्स स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे इस यूटूब चैनल में आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसे एकसल के शॉटकट जिसकी मदद से आप पूरे एकसल को कीबोर्ड की मदद से बहुत ही इसली ऑपरेट कर सकते हैं आप माउस का पूरा यूज करना भूल जाएंगे ओफिस में या पर्सनल वर्क में आप पूरे एकसल वर्क को कीबोर्ड की मदद से कर सकते हैं तो कुछ ऐसे शॉटकट हैं इसे वन बाई वन मैं आपके साथ शेयर करूंगा आपको वीडियो अच्छी लगे तो लास तक वीडियो को जरूर देखें पहला जो शॉटकट है आप सपोस कीजिए आपको एक रो सेलेक्ट करनी है तो आप माउस की मदद से सेलेक्ट करते थे पर ऐसे नहीं आप डिरेक्ली क्या कर सकते हैं शिफ्ट के साथ स्पेस शिफ्ट के साथ स्पेस जब आप दबाएंगे तो आपकी जो रो है वो पूरी सेलेक्ट हो जाएगी ऐसे ही अगर आप कॉलम करना चाहते हैं तो कंट्रोल के साथ स्पेस को आप दबाएंगे तो आपकी जो कॉलम है वो सेलेक्ट हो जाएगी और अगर आप इसे पढ़ाना चाहते हैं जैसे shift के साथ आप इसे आगया ले icon arrow को click करते जाएए यह आपका column वो select होती जाएगी यह था हमारा पहला shortcut दूसरा जो shortcut है बिना mouse के आप filter लगा सकते हैं आप इसे पूरा select कर ले शिफ्ट के साथ select करते जाएं और control दबाएंगे तो एक बार में यह आपका लास्तर select हो जाएगा और ALT H S F ALT H S F इस तरह से आपका देख रहे हैं यहाँ पर filter लग जाएंगे अब आप यहाँ पर इसली filter लगा सकते हैं यहाँ देखे कैसे select करेंगे ALT के साथ नीचे down का arrow यहाँ पर आएगा और इस नीचे आएंगे और space से आप इसे select करेंगे से space bar से जितने भी आप select करना चाहते हैं यहाँ पर आप select कर सकते हैं जितने भी यहाँ पर आप enter करेंगे देखे यह select हो गया है फिर यहाँ पर आपने filter लगाया यहाँ पर देखे मैं यहाँ पर कुछ description पर filter लगा लेता हूँ अब suppose किजिए आपने बहुत सारे columns पर filter लगाया है अब आपको ध्यान नहीं है कि किस column पर filter लगाया और किस column पर नहीं तो आप इसको कैसे remove कर सकते हैं एक ही shortcut से कि सारे filter remove हो जाएंगे हट जाएंगे हर column से filter हट जाएंगे तो आपको दबाना है alt d f s इससे क्या होगा आपकी जितने भी फिल्टर लगेवे हैं columns पर वो सारे filters हट जाएंगे तो insert करने के लिए दूसरा shortcut है आपको insert करना है suppose कि आपको column insert करना है या आपको row insert करना है तो आपने shift के space के साथ इसको select किया shift और space के साथ select किया ctrl shift और plus का icon तो यह आप देखिए यहां पर उपर की side क्या हो गया एक row insert हो गया ऐसा ही ctrl के साथ space select किया और अगर आप column insert करना चाहते हैं तो वह ctrl shift और plus का icon देखें यहां पर column आपका insert हो गया है इसे मैं हटा देता हूँ भी यह दो shortcut हैं जिसकी मदद से आप क्या कर सकते हैं रो या column insert कर सकते हैं बिना mouse की help से इसे ही shortcut हैं जो mouse का use ना कीजिए आप auto fit करना चाहते हैं suppose कि यहां पर description है वह काफी बढ़ा है और वह hide है यहां पर मैंने hide कर दिया अब उसे आप mouse की मदद से बढ़ा करेंगे इस तरह से ना करके आप इसको simply select करें ctrl shift के साथ और alt h o i जैसे आप enter करेंगे तो यह auto fit हो जाएगा इस तरह एक shortcut होता है इसको आप center में लाना चाहते हैं यहां पर workstation लिखाए इसे मैं center में करना चाहता हूँ तो alt h a or c जैसे यहां पर दभाएंगे यहां पर center में जाएगा तो alt और h के साथ देखते हैं आप उपर की साइड बहुत सारे functions open हो जाते हैं तो आपको automatically याद हो जाएंगे फिर आपको mouse का use करना ही नहीं पड़ेगा simply हर तरह से होता है जिसे आपको border यहां से select किया आपने shift के साथ और यहां पर आपको border remove करना है तो alt h b और n तो border remove हो गया दुबारा आपको लगाना है तो आपने दुबारा इसे select किया alt h b और a यहां पर border जिस selected जितना भी मैंने selected से cells वहां पर border लग चुका है अब अगर आपको overall sheet select करनी है तो आप कैसे करेंगे guys overall sheet तो जिसे पूरी sheet जिसमे data हो जिसे यहां तक data है as तक यहां आप देखेंगे column का नाम as पर नीचे अगर जाते हैं control के साथ नीचे जाएंगे तो लेक बार में पहुंच जाएंगे देखेंगे यहां पर तो इसे कैसे select करेंगे आपको simply दबाना control shift और space तो जितने भी cell में आपका data होगा वह select हो जाएगा आप उसे copy कीजिए, cut कीजिए, paste कीजिए, जो भी करना चाहते हैं एक बार में आप इस shortcut की मदद से पूरे data को select कर सकते हैं नीचे के side to sheets हैं, इसमें कैसे आप up down करेंगे तो आप control के साथ page up, page down करेंगे यहां move कर सकते हैं आप करेंगे तो back side जाएगा, down करेंगे, page down, control आप press करेंगे आप down करके आप sheet को change कर सकते हैं sheet अगर नई insert करनी हो, तो आप क्या करेंगे simply दबाएंगे shift और F11 shift और F11, देखिए एक नई sheet आपकी insert होगी तो बहुत सारे shortcuts हैं, अब इस video में मैं आपको सारे shortcuts नहीं बता सकता है क्योंकि video काफी lengthy हो जाएगी तो जितने भी common थे, जो मुझे लगा जो common है कैसी लगी video मुझे जरूर comment box में बताएं और video को like करें, share करें मिलते हैं अपनी next video में क्योंकि झाल